OF SPEECH के आपको ऑलरेडी बताया जा चुका है, मेटाफर बताया जा चुका है, सिमिल बताया जा चुका है, और उसी आज सीक्वेंस में आज अगला टॉपिक हमारा है PERSONIFICATION। इसको हम मानवीकरण कहते हैं। अब PERSONIFICATION मानवीकरण क्या है, पहले इसको प्रैक्टिकली समझते हैं क्या होता है। एज एग्जाम्पल, अगर हम किसी भी लाइफलेस चीज़ों में, आपने गाना सुना होगा, वो कुछ चीज़ गाना वो कौन सा, अ, नशा शराब में होती तो नाचती बोतल, शराबी मूवी का गाना है वो। और यानी इसका मतलब ये है कि नशा शराब में होती तो नाचती बोतल, इसका मतलब ये है कि उसमें अगर आत्मा आ जाए या जान आ जाए तो वह बोतल भी जो है वो भी डांस करने लगेगा, क्योंकि वो लाइफलेस थिंग्स है। लेकिन उसमें क्या एक इमेजिनेशन किया जा रहा है कि वो भी नाचने लगती। सेंस इसका ये है कि अगर कोई लाइफलेस चीज़ है जिसमें कोई जान ही नहीं है, लेकिन उसे हम एक तरह से ये मान लेते हैं कि उसमें जान है, वो लिविंग थिंग्स है, वही मानवीकरण है। आप देख सकते हैं मैंने एक डेफिनेशन लिखा हुआ है PERSONIFICATION का। ए PERSONIFICATION एक्सप्रेसेस, यानी जो PERSONIFICATION है, मानवीकरण है, वो बताता है क्या, अबाउट लाइफलेस ऑब्जेक्ट, किसी निर्जीव चीज के बारे में, एंड एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज, किसी भाववाचक विचार के बारे में बताता है, and thought of as living beings, यानी एंड कह रहा है एंड थॉट, यह सोचते हुए कि ऑफ एज लिविंग बींग्स, कि वह एक लिविंग बींग्स है, एक सजीव चीज है। मतलब कोई चीज हो, या आप कह सकते हैं एक तरह से ये कि गौर करेंगे, लाइफलेस ऑब्जेक्ट, एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज को क्या माना गया, लिविंग बींग्स माना गया। यानी कोई भी चीज है PERSONIFICATION में, कोई लाइफलेस ऑब्जेक्ट्स है या कोई एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज है, उसको क्या माना गया, एक लिविंग थिंग्स में माना गया, एक लिविंग बींग्स में माना जाता है। तब वहाँ पे PERSONIFICATION FIGURE OF SPEECH होता है। एज एग्जाम्पल कह सकते हैं कि कोई भी लाइफलेस चीज है, कोई भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स क्या होता है, इसको एब्स्ट्रैक्ट बोलते हैं, और उसका मतलब होता है भाववाचक संज्ञा। अब भाववाचक क्या है, मैंने इन सभी चीज़ों को, संज्ञाओं को मैंने सब पार्ट्स ऑफ स्पीच मैंने, अ, पूरा एक पूरा उसका वीडियो बनाया मैंने। अगर आप अभी तक नहीं देखे हो तो लिंक बॉक्स में जाइए और पूरा प्लेलिस्ट ग्रामर में जितना भी है मेरा, वहाँ पे आपको सब के सब मिल जाएगा, जो भी चीज़ें हैं एक बार जाके उसको समझ लीजिए क्या है। एक तरह से मैं बता देता हूँ मैं कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन वैसे चीज़ होते हैं जिन्हें हम ना देख सकते हो ना उसको टच कर सकते हो, केवल ओनली फीलिंग पे डिपेंड करता है, केवल इमोशंस पे, केवल आप महसूस कर सकते हो। तो ऐसे चीज़ों को हम लोग एब्स्ट्रैक्ट नाउन के नाम से जानते हैं। तो वही बता रहा है क्या कि अगर कोई लाइफलेस ऑब्जेक्ट हो या कोई एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज हो, तो वो एक लिविंग बींग्स अगर उसको हम मानते हैं, यानी कि जीवित प्राणी के रूप में मानते हैं, यानी निर्जीव चीज को हम ये मान देते हैं कि वह सजीव है, तो वहां पे FIGURE OF SPEECH क्या होगा, personification, मानवीकरण होगा। जैसे एग्जाम्पल बताया कि नशा शराब में होती तो नाचती बोतल, तो बोतल क्या है, एक लाइफलेस थिंग्स है, लेकिन वो नाचने वाला का जो काम होगा, यानी उसको क्या कहा जा रहा है, अगर उसमें नशा होता तो वो नाचता, यानी एक लाइफलेस थिंग्स को नाचने वाली बात किया जाए, और नाचने वाली बात कोई जीवित प्राणी ही कर सकता है। तो यहाँ कहने का मतलब यह है कि एक लाइफलेस थिंग्स को क्या मान बैठा गया है, एक जान उसमें है, और इस वजह से हम उसको मानते हैं कि उस निर्जीव चीज में भी जान आ चुकी है, जिसके वजह से वो मानवीकरण है, personification है। क्लियर है? एग्जाम्पल से समझते हैं, क्लियर कर देता हूं मैं। लिखा हुआ है कि experience is the best teacher. अब एक्सपीरियंस, अब हमें ये बताइए कि एक्सपीरियंस क्या है, एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, यानी जिसे हम ना देख सकते हैं, केवल महसूस कर सकते हैं, यानी अनुभव सबसे महान या बड़ा अध्यापक होता है, है ना। यानी कह रहा है experience is the best teacher, यानी जो अनुभव होता है वो सबसे बेहतर, सबसे महान, सबसे बड़ा अध्यापक होता है। अब एक्सपीरियंस की, मिस्टर एक्सपीरियंस किसका नाम है, फाइंड आउट करते हैं, कोई नहीं मिलेगा, है ना। कोई किसी का नाम एक्सपीरियंस थोड़ा होगा, एक इंग्लिश वर्ड है और जिसका मतलब होता है एक्सपीरियंस होना, यानी कि एक तरह से ये अनुभवी, यानी अनुभव, अनुभव एक महान अध्यापक होता है। तो अब अनुभव कौन ढूंढेगा, एक्सपीरियंस को कहाँ ढूंढेंगे, तो वह एक लाइफलेस थिंग्स है और एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और उसको मान लिया गया क्या है, टीचर है। यानी उस एक्सपीरियंस को, यानी उस एब्स्ट्रैक्ट नाउन को ये सपोज कर लिया गया, ये मान लिया गया कि वो क्या है, एक टीचर है। तो जब भी हम किसी कौन से आइडियाज को, अगर एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज को या लाइफलेस ऑब्जेक्ट को हम लिविंग बींग्स के रूप में सपोज करेंगे, मानेंगे, तो उस लाइन में, उस पोएटिक डिवाइस में हमें personification FIGURE OF SPEECH दिखाई देगा। ठीक है, अगला एग्जांपल देखते हैं। Opportunity knocks at the door but once. गौर करेंगे, अब अपॉर्चुनिटी का मतलब क्या था, ये भी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, समझिएगा, यानी एक तरह से अवसर खटखटाता है क्या, एट द डोर, दरवाजे पर, बट वंस, लेकिन एक बार, यानी खटखटाने वाला काम करेगा कौन, कोई लिविंग थिंग्स ही करेगी। लेकिन यहाँ पर लिविंग थिंग्स को, बल्कि यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट नाउन जो आपका दिखाई दे रहा है, अपॉर्चुनिटी जो है, यानी अवसर जो है, इसको मान लिया गया। क्या मान लिया गया कि लिविंग थिंग्स मान लिया गया, एक सजीव चीज मान लिया गया, जो क्या काम कर रहा है, खटखटाने का काम कर रहा है। यानी इस निर्जीव चीज को हम क्या मान लिए, सजीव मान लिए, है ना। तो जब भी किसी लाइफलेस थिंग्स को हम सजीव मानेंगे, उसमें जान महसूस करेंगे, उसमें जान है और वह काम कर रहा है, तो वहां पे भी क्या हो सकता है, आप देख सकते हैं कि personification FIGURE OF SPEECH होता है। आगे, लव इज ब्लाइंड, प्रेम अंधा होता है, है ना। तो लास्ट जो लाइन है, अब प्रेम भी क्या है, एक तरह से एक एब्स्ट्रैक्ट आइडिया है, वो अंधा होता है। हाँ, लंगड़ा लूला बहरा सब होता है, केवल अंधा ही नहीं होता है, लंगड़ा लूला बहरा काना सब होता है वो, है ना। तो वही कह रहा लव इज ब्लाइंड, यानी प्रेम अंधा होता है, यानी प्रेम एक आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और उसको ये माना गया है कि वह है अंधा, और अंधा कोई सजीव ही हो सकता है, कोई निर्जीव चीज नहीं हो सकती है। तो यहाँ पे अंधा प्रेम को मान लिया गया और प्रेम क्या है, एक आपका एब्स्ट्रैक्ट आइडिया, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और उसको एक महसूस किया गया कि वो है जो नाउन है वह एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, और उसको ये मान लिया गया कि वो personification है। क्यों? क्योंकि इस एब्स्ट्रैक्ट नाउन को माना गया ब्लाइंड है, अंधा है, यानी प्रेम अंधा होता है। कि जब हम वही चीज़ कह रहे हैं कि जब लाइफलेस थिंग्स और एब्स्ट्रैक्ट नाउन को हम लोग एक तरह से लिविंग बींग्स के रूप में मानेंगे, सजीव के रूप में मानते हैं, तो वहाँ पर आपका personification FIGURE OF SPEECH हो जाता है। आई होप आपको सारे चीज़ें क्लियर हुआ होगा। अगर कहीं भी कोई भी टॉपिक आपको दिक्कत हो रहा है, कहीं भी कोई दिक्कत है, कोई मीनिंग्स में, कोई चीज़ समझने में, अंडरस्टैंडिंग में, तो आप इसे ज़रूर शेयर करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ subscribe my channel और लाइक शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलें। Thank you for watching AVS ENGLISH ZONE.